हेलो दोस्तों, great smashes में आपका स्वागत है next example on DFA designing is design a DFA which accept all strings over 0 and 1 in which second symbol must be 0 and fourth symbol must be 1 मतलब हमारे को DFA design करना है जो वो सारी strings को accept करें जिसमें minimum से minimum अगर हम बात करें string की उसमें जो second symbol है वो 0 होना चाहिए और fourth symbol जो है वो 1 होना चाहिए तो जब भी हम DFA design करते हैं, सबसे पहले आप minimum string जो है वो find out कर लो तो minimum string की length कितनी होगी? 4 4 से कम तो हो नहीं सकती, हाँ 4 से ज़्यादा जितनी भी हो सकती है लेकिन minimum length जो होगी वो कितनी होगी? 4 अब उसमें first letter 0 भी हो सकते है, 1 भी हो सकते है लेकिन second letter जो है वो 0 ही होना चाहिए third letter 0 भी हो सकते है, 1 भी हो सकते है और fourth letter क्या होना चाहिए, 1 अब यहाँ पे आपको द्यान रखना है कि जो first letter है वो letter A की होना चाहिए हाँ, 0 और 1 में आपके पास option है और third letter मतलब fix किया हुआ है, यहाँ पे letter A की आएगा third position fix है, लेकिन letter 0 और 1 कोई भी हा सकता है और fourth position भी fix है, और letter भी fix है, that is 1 तो इसको start करते है, सबसे पहले आपको मैं point यहाँ पे बता दू कि जब भी इस type के question आते है, जिसमें आपको दिया जाए कि इस length को जो है, या जो भी आप DFA design कर रहे हो वो इस string को accept करना चाहिए, इस string like 001, 100, 0001 कुछ भी इस तरीके का question आता है, तो जो minimum length है आपकी 4 तो DFA में minimum states कितनी आएंगी, n प्लस 1 यह point अपने mind में बिठा लो, minimum state की बात कर रहा हूँ मैं maximum की बात नहीं कर रहा, जब भी आप DFA design करते हो तो minimum state जो है वो आएंगी, n प्लस 1 और यहाँ पे n क्या है, n is the length of the minimum string जैसे इस question में हमने डिसिस किया कि minimum जो string है, उसकी length कितनी है, 4 तो यानि कितनी states कम से कम आएंगी, 4 प्लस 1, that is 5 यह कम से कम states है, तो start करते है, Q naught से that is our starting state, Q naught पे हमारे पास देखो, Q naught पे हमारे पास option है, या तो 0 भी आ सकता है, 1 भी आ सकता है तो मैं वही 0 या 1 को यहाँ पे define कर देता हूँ मतलब आपको loop नहीं यहाँ पे बनाना, अगर आप loop बना देते हो तो आप multiple 0s या multiple 1s को invite कर रहे हो लेकिन आपने loop नहीं बनाना, क्योंकि हमारे पास fix है एक ही symbol आएगा, 0 आ सकता है, या वान आ सकता है तो यहाँ पे हमने क्या दे दिया, Q naught पे अगर 0 आता है तो मैं transition Q1 पे जाऊंगा अगर Q naught पे 1 आता है, तब भी मैं transition कहां पे जाऊंगा Q1 पे ही जाऊंगा next हमारे पास आता है Q1 पे second symbol जो है, वो मेरा fix है that is 0, 0 आते ही आप कहां पहुंचाओगे Q2 पे पहुंचाओगे अब Q2 पे आपके पास third position जो है, वो again fix की हुई है हमने, लेकिन letter जो है वो 0 या 1 में से कोई भी आ सकता है तो आप कहां पहुंचाओगे Q3 स्टेट पे पहुंचाओगे और Q3 पे अगर आप 1 apply करते हो, तो आप Q4 स्टेट पे पहुंचाओगे that is your final state तो देखो, कोई भी symbol, कोई भी अगर हम बात करें यहां पे, तो first में आपके पास choice है, 0 और 1 में से कोई भी आ सकता है, second 0 हमने fix कर दिया, third position पे 0 और 1 में से कोई भी आ सकता है, fourth हमने fix कर दिया, that is 1 तो इस तरीके से आपको DFA design करना है, तो देखो, minimum states हमने निकाली थी, 5, 1, 2, 3, 4, 5, but क्या यह DFA complete है? नहीं, DFA complete कब होगा? जब हर एक state पे input symbol हमारे पास complete होगे, मतलब हर एक input symbol के लिए आपको transition बनानी है, तो हमने q.0 पे 0 और 1 के लिए transition बना दी q1, लेकिन q1 पे हमने 0 के लिए तो बना दी transition, 1 के लिए क्या करें? अगर मैं 1 के लिए यहाँ पे loop बना दूँ, तो फिर आपके पास 0 1 1 1 1 1 0 0 कोई भी stripe की string जो है वो आ सकती है, reason उसका क्या है multiple times 1 आ सकते है अगर आपने loop बना दिया, तो loop तो हमने बनाना नहीं है, हमने क्या करना है इसको fix करना है, fix करने के लिए मतलब आपको क्या करना है trap state का use करना पड़ेगा कि अगर second symbol 1 आता है तो आप उसको trap कर दो second symbol अगर 1 आता है, तो आप उसको trap कर दो क्योंकि second symbol 0 ही आना चाहिए, तो 0 आता है तो Q0 पे पहुंच गए, Q2 पे लेकिन अगर 1 आता है, तो let's suppose आप Q5 पे पहुंच जाओगे and Q5 is your kind of trap state, then Q2 देखो, अब 0 और 1 के लिए Q1 हो गया, fine, Q2 0 और 1 के लिए final है, मतलब आपने 0 के लिए भी बना दिया, 1 के लिए transition बना दिया, Q3 आपने 1 के लिए तो बता दिया, कि Q4 पे जा रहा है, लेकिन 0 के लिए कहां जा रहा है, 0 के लिए obviously अगर आप loop बनाते हो, तो same वही problem आएगी, 0 के लिए अगर आप loop बनाते हो, तो multiple times 0 आ सकती है, इस position पे, लेकिन हमने multiple time ने, सिरफ एक time 0 आनी चाहिए, तो एक time के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, या जैसी यहाँ पे 0 आएगी, तो आप इसको भी क्या करो trap state में डाल दो, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं कि यहाँ पे 0 आए, हम चाहते हैं कि 1 आए तो fine है, अगर 0 आती है, तो उसको trap state में डाल दो, तो Q5 आपकी trap state है, तो Q3 1 पे भी final होगी 0 पे भी, next चाहते है Q4 पे, अब Q4 0 और 1 के लिए कहा जाएगा, Q4 simple सा logic है, 0 और 1 के लिए, loop आप बना दो reason उसका क्या है, second symbol 0, fourth symbol 1, और उसके बाद क्या उसके बाद कुछ मर्जी मतलब, fourth symbol के बाद कुछ मर्जी आए, 0 आए, 1 आए 0, 0, 0 आए, 1, 1, 1 आए कोई problem नहीं है, हमने जो अपनी condition थी, second symbol और fourth वाली, वो fulfill कर दी, next हमें कोई problem नहीं है, तो 0 और 1 जितने मर्जी आए, आपका fix हो गया और trap state के लिए तो कोई problem ही नहीं है, trap state 0 और 1 के लिए, हमेशा खुद पर ही जाती है तब इसका नाम क्या है, trap state तो देखो, आपके पास जो है यह इस तरीके से आपको dfa design करना तो number of states कितनी है, यह आपके पास 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो यहाँ पर हमने formula के discuss किया, minimum number of states आपकी n प्लस 1 है, लेकिन dfa में एक one हम generally add और करते हैं, और वो one हम add करते हैं trap state के लिए, तो जरूरी हमारे पास, जरूरी नहीं है कि trap state हर एक state में ही आएगी या हर एक condition में ही आएगी लेकिन जरूरी dfa में हमारे पास trap state होती है, अगर trap state आप include कर रहे हो तो minimum number of states आपके पास कितनी आएगी, n प्लस 2 आएगी अगर आप trap state नहीं करना चाहते तो minimum number of states आपकी n प्लस 1 आएगी, तो trap state multiple हो सकती है why? multiple बनाने की जूरती नहीं है trap state का मतलब भी क्या है अगर आपको लगता कि किसी को भी आपको trap करना है, बस सीधा आप उस पे trap state पे transition कर दो multiple trap state बनाने की जूरती नहीं है एक trap state से ही आपका काम चल जाएगा, thank you